नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं प्रशांत और आज की वीडियो पर एक छोटा सा और जानकारी लेकर आया हूं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, ये मेरे पास एक चौदह इंच का फ़िलिप्स कंपनी का टेलीविज़न है और इस पर एक प्रॉब्लम है। तो इसी प्रॉब्लम के बारे में आज मैं बात करूंगा। तो मैं आपको इसे ऑन करके दिखाता हूं कि इस पर समस्या क्या है। जैसे कि आप देख सकते हैं, पावर सप्लाई हमारा ऑन हो चुका है और जैसे ही हम टेलीविज़न को स्टैंड बाय से रिलीज करते हैं तो यह हमारा जो टेलीविज़न है स्टैंड बाय से रिलीज नहीं होता है। आप देख सकते हैं यह हमारा टेलीविज़न जो है स्टैंड बाय से रिलीज नहीं हो रहा है। तो इस पर क्या प्रॉब्लम हो सकता है, तो आज मैं उसी के बारे में एक छोटा सा जानकारी लेकर आया हूं। तो चलिए मैं इसे सबसे पहले ओपन कर लेता हूं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने इस टेलीविज़न को ओपन कर लिया है और आप देख सकते हैं कि इस पर जो किट लगा हुआ है, जैसा कि आपने देखा होगा चौदह इंच के टीवी में जो वीडियोकॉन सनसुई का टेलीविज़न भी इस प्रकार से आपको देखने को मिलता है, उस पर जैसा किट लगा होता है तो इस फिलिप्स के टीवी पर भी वही किट लगा हुआ है। और मैं इसका वायर निकाल देता हूँ। यह डिगोजिंग कॉइल का वायर जो टूटने वाला था तो मैं इसे ऐसे निकाल देता हूँ। और अब देख सकते हैं कि इस पर यह इसका मेन आईसी है, जो कि वीडियोकॉन सनसुई पर भी आप देख सकते हैं। और यह जिसका पावर सप्लाई है तो एसटीआर वाला पावर सप्लाई है। और अब दोस्तों इस पर फॉल्ट क्या हो सकता है तो हम चेक कैसे करेंगे। तो इस प्रकार का अधिकतर यदि प्रॉब्लम कभी भी आता है तो आपने देखा होगा कि जो आउटपुट सेक्शन है, आउटपुट सेक्शन पर जो ट्रांजिस्टर लगा होता है तो वह अधिकतर शॉर्ट हो जाता है, तब हमें ऐसा फॉल्ट जो है देखने को मिलता है। और जो स्टैंड बाय वाले ट्रांजिस्टर हैं वो भी ख़राब हो जाते हैं तो भी ऐसा फॉल्ट हमें देखने को मिलता है। तो इसका जो ट्रांजिस्टर है, तो दोस्तों इसका ट्रांजिस्टर मैं चेक कर लेता हूँ। तो इसका ट्रांजिस्टर दोस्तों मैंने चेक कर लिया है, हमारा आउटपुट का ट्रांजिस्टर भी सही है और स्टैंड बाय का ट्रांजिस्टर भी सही है। तो इस पर फॉल्ट क्या हो सकता है, तो फॉल्ट चेक करने के लिए हमें सबसे पहले पावर सप्लाई का जो सेकेंडरी आउटपुट वोल्टेज है, जो कि 110 वोल्ट बनकर और एसटी पर जाता है, उसे हम सबसे पहले चेक करेंगे। तो मैं सप्लाई चेक कर लेता हूँ कि 110 वोल्ट सप्लाई हमारा प्रॉपर बन रहा है कि नहीं, जो कि हमारे एसटी को जाता है। तो दोस्तों मैं इसका वोल्टेज अब चेक करूँगा।
तो सेट को मैं सबसे पहले ऑन कर लेता हूँ और पावर सप्लाई ऑन हो चुका है। आप देख सकते हैं रेड एलईडी जल चुकी है। और अब हम इसका वोल्टेज चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमें जहाँ 110 वोल्ट के लगभग मिलना चाहिए, वहाँ हमें इसे मल्टीमीटर पर करीब दो से ढाई सौ वोल्ट के लगभग में मिल रहा है। तो ख़राबी दोस्तों यही है और इस पर ख़राबी क्या है? तो दोस्तों इस पर ख़राबी जो है रेगुलेटर सेक्शन के कारण है। ख़राबी इस पर रेगुलेटर सेक्शन में है। जैसे कि आप देख सकते हैं ऑप्टो कपलर का जो सप्लाई है, ये आपका जहाँ से गया हुआ है, आप देख सकते हैं, यह इसका रेगुलेटर सेक्शन है और इस पर चार सौ इकतीस रेगुलेटर आईसी लगा हुआ है। तो दोस्तों मैं इसे बदल कर देखूँगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने एक नया रेगुलेटर आईसी इस पर लगा दिया है और टेलीविज़न हमारा सेट जो है ऑन हो चुका है। तो इस प्रकार का फॉल्ट भी आपको टीवी पर देखने को मिल सकता है, जो कि रेगुलेटर सेक्शन में खराबी के कारण आ सकता है। तो दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगा, लाइक करना ना भूलें। नमस्कार।